प्रधानमंत्री मोदी ने चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग को दो टूक कह दिया कि एलएसी का सम्मान करना होगा, लेकिन congress ने सवाल उठाए हैं कि आखिर किन शर्तों पर डिसएंगेजमेंट होने जा रहा है। मेरे साथ Manish Tiwari हैं, congress के वरिष्ठ नेता, जिन्होंने सवाल उठाए हैं। आपने जो सवाल उठाए हैं, आ, सवाल यह है मेरा आपसे कि अविश्वास क्यों है आपको?
देखिए, अप्रैल 2020 से लेके आज 38 महीने हो गए और चीन की जो घुसपैठ है भारत की सरजमी में वो उसी तरह से बरकरार है। और इन 38 महीनों में इस घुसपैठ को लेके सरकार ने एक भी जवाब मुल्क को नहीं दिया। अविश्वास प्रस्ताव के दौरान मैंने विस्तार पूर्वक अपना पूरा भाषण चीन के ऊपर दिया। प्रधानमंत्री ने जब जवाब दिया तो एक भी बात का उत्तर उन्होंने नहीं दिया, ये आपके सामने है। दूसरा बुनियादी सवाल ये है कि डिसएंगेजमेंट किन शर्तों पर? क्या जो नियंत्रण रेखा थी अप्रैल 2020 से पहले उसका सम्मान किया जाएगा कि नहीं? क्या या जो चाइना की क्लेम लाइन है 1959 की जो उनकी क्लेम लाइन है, आ, उसके अनुसार ये डिसएंगेजमेंट हो रहा है? जो बफर जोन बन रहे हैं, क्या वो भारत बफर जोन भारत की जो नियंत्रण रेखा की परसेप्शन है उसमें बन रहे हैं? वो जो एसएसपी लद्दाख ने लिखित में कहा है कि पैंसठ में से जो 26 पेट्रोलिंग पॉइंट हैं लद्दाख में, वहां पे भारत की सेना पहुंच नहीं पा रही है। ये बुनियादी सवाल हैं। राष्ट्रपति शी जिनपिंग जी ट्वेंटी के लिए भारत आएंगे, इससे पहले ऐसे मुल्क जिसने भारत की सरजमी के ऊपर बगैर किसी वजह के कब्जा करने की कोशिश की है, आ, सरकार को ये जवाब मुल्क को देने चाहिए उनकी मेहमान नवाजी करने से पहले।
आपको लगता है सर कि जिनपिंग भारत भी आने वाले हैं जी ट्वेंटी के लिए, तो उस दौरान भी स्टेटस को को लेकर के बात होनी चाहिए?
देखिए, ऐसा है कि शी जिनपिंग जब 2014 में भारत आए थे और जब उनको अहमदाबाद में झूला झुलवाया जा रहा था, उसी समय चुमर का ट्रांसग्रेशन हुआ था। चुमर में चीनी सेना भारत की सरजमी में घुसी थी। तो इसलिए ये बहुत ही संवेदनशील सवाल है। सवाल ये नहीं है डिसएंगेजमेंट, सवाल ये है डिसएंगेजमेंट कैसे और किन शर्तों पर और किसकी शर्तों पर।
आखिरी में सर पूछूंगा, राहुल गांधी ने भी बीते दिनों लद्दाख में ये कहा था कि चीन ने जमीन कब्जा कर लिया है और प्रधानमंत्री जो कहते हैं कि कोई नहीं घुसा वो तथ्य नहीं है उसमें। इस पर बीजेपी हमेशा कहती है संवेदनशील मुद्दे पर आप लोगों पर आरोप लगाती है कि आप लोग सियासत कर रहे हैं, और फिर वो चली जाती है नेहरू जी के ज़माने में जब पैंसठ की लड़ाई, बासठ की लड़ाई में चीन ने बड़ी भूमि पर लद्दाख के कब्जा कर लिया था।
देखिए, ऐसा है।
कि श्री राहुल गांधी कोई अपने आप तो कह नहीं रहे। श्री राहुल गांधी को जो लेह लद्दाख के निवासी हैं, जो वो बता रहे हैं, उसके बनस्बत वो ये बात सार्वजनिक लोगों के सामने रख रहे हैं। और जब उन्नीस सौ बासठ की बात करते हैं भारतीय जनता पार्टी वाले, तो मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि वो कौन सी सरहद की बात कर रहे हैं? वो जॉनसन एर्डिग लाइन की बात कर रहे हैं जो 1865 में सर्वे हुआ था और जिसकी पुष्टि अठारह सौ अठानवे में हुई थी, या वो फॉरेन पॉलिसी लाइन की बात कर रहे हैं जो 1879 में मुकर्रर हुई थी, या वो जो 1899 वाली लाइन है उसकी बात कर रहे हैं जिसे मकार्थर मकार्टनी लाइन कहा, मैकडोनल्ड मकार्टनी लाइन कहा जाता है। तो जो भारत की सरजमीन है, भारत की सरहद है, जब वो कहते हैं कि भारत ने या congress की सरकार ने इतनी पृष्ठभूमि खो दी, तो वो किस किसको भारत की सरहद मानते हैं? इन तीनों लाइंस में से किसको वो भारत की सरहद मानते हैं? क्योंकि चीन के साथ जब उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत आज़ाद हुआ और उन्नीस सौ उनचास में, 49 में कम्युनिस्ट चीन का गठन हुआ, तो भारत और चीन की जो सरहद थी वो तो कभी मुकर्रर हुई ही नहीं थी। तो जब ये कहते हैं कि भाई इतनी ही जमीन आपने खो दी, तो ये कौन सी सरहद की बात कर रहे हैं, उसका तो स्पष्टीकरण करें।
बात करने के लिए शुक्रिया। कैमरा पर्सन आदित्य के साथ जैनेन्द्र, ABP news, दिल्ली।